राजनीति विज्ञान विषय में आज हम प्रवक्ता राजनीति विज्ञान, सहायक अध्यापक नागरिक शास्त्र, सहायक अध्यापक सामाजिक विज्ञान, यूजीसी नेट, स्टेट सेट और ऐसे सभी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने के लिए पीजी ENTRANCE EXAM जुलाई 2024 का प्रश्न पत्र हल करेंगे। इसमें सौ प्रश्न हैं और सौ अंकों का यह प्रश्न पत्र है। पहला प्रश्न है, भारत का संविधान कब लागू हुआ? आप जानते हैं कि भारत का संविधान 26 नवंबर उन्नीस को बनकर तैयार हुआ था, लेकिन जब यह लागू हुआ था यह था जनवरी का महीना 26 जनवरी 1950, यानी कि विकल्प दो 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ था। दूसरा प्रश्न है, वर्तमान समय में भारतीय संविधान में है, यानी कि जब हम भारतीय संविधान की वर्तमान परिस्थिति को देखते हैं तो भारतीय संविधान में वर्तमान में चार सौ अड़तालीस अनुच्छेद और 12 अनुसूचियां हैं। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। तीसरा प्रश्न है, भारतीय संविधान में नागरिकों के मूल कर्तव्य को किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? आप जानते हैं कि संविधान का जो मौलिक रूप था उसमें मूल कर्तव्य नहीं थे। मूल कर्तव्यों को बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया है। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का भाग तीन संबंधित है। जब हम भारतीय संविधान को पढ़ते हैं तो भारतीय संविधान का जो भाग तीन है वह फंडामेंटल राइट्स यानी कि मौलिक अधिकारों से संबंधित है। विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, राज्यपाल की नियुक्ति करता है, यानी कि जो गवर्नर होते हैं राज्य के, उनकी नियुक्ति कौन करता है? भारत में जो राज्यों में राज्यपाल होते हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद प्रदत्त अपना पद धारण करते हैं। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध है। इसके विकल्प हैं आपातकाल से, राष्ट्रपति के चुनाव से, संविधान में संशोधन से, मौलिक अधिकारों से। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संविधान में संशोधन यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से संबंधित है। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारत में संविधान का संरक्षक कौन है, यानी कि गार्जियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन किसे कहा जाता है? के विकल्प हैं संसद, न्यायपालिका, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री। जब हम संविधान के संरक्षक की बात करते हैं तो भारत की न्यायपालिका यानी कि जुडिशरी जो होती है वो संविधान का संरक्षक होती है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन के अनुसार स्थानीय निकायों में चुनाव का प्रावधान है। इसके विकल्प हैं प्रतिवर्ष, प्रत्येक तीन वर्ष के पश्चात, प्रत्येक पांच वर्ष पश्चात, प्रत्येक दो वर्ष पश्चात। तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन के अनुसार स्थानीय निकायों में जो चुनाव का प्रावधान है वह प्रत्येक पांच वर्ष में है। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, भारत के मुख्य न्यायाधीश को शपथ कौन दिलवाता है? इसके विकल्प हैं राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, मुख्य चुनाव आयोग। भारत के मुख्य न्यायाधीश को भारत के राष्ट्रपति द्वारा शपथ दिलाई जाती है। यहाँ पर विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, महिला आरक्षण विधेयक संबंधित है। इसके विकल्प हैं एक सौ सत्ताईसवें संविधान संशोधन से, दूसरा है एक सौ अट्ठाईसवें संविधान संशोधन से, तीसरा है एक सौ छब्बीसवें संविधान संशोधन से, चौथा है एक सौ पच्चीसवें संविधान संशोधन से। जब हम बात करते हैं महिला आरक्षण विधेयक की, तो महिला आरक्षण विधेयक जिसके तहत एक बट्टा तीन सीट पर लोकसभा में महिलाओं को आरक्षण दिया जाना है, यह भारतीय संविधान का एक सौ अट्ठाईसवां संविधान संशोधन है। तो यहाँ पर विकल्प दो जो है एक सौ अट्ठाईसवां संविधान संशोधन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में व्यवस्था सिद्धांत के जनक कौन हैं? इसके विकल्प हैं James Robinson, Martin Kaplan, Martin White, Kenneth Waltz. जब हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में व्यवस्था सिद्धांत यानी कि सिस्टम थ्योरी की, तो जो सिस्टम अप्रोच दी गई है वह मार्टिन कैप्लॉन के द्वारा दी गई है। विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, मैकाइंडर व के हार्टलैंड सिद्धांत के विपरीत किनारे की भूमि रिमलैंड की संकल्पना देने वाले विद्वान हैं। इसके विकल्प हैं James Robinson, Henri Fayol, Spykman, Robert Cohen. इसका सही उत्तर है स्पाइकमैन। स्पाइकमैन ने मैकाइंडर के हार्टलैंड सिद्धांत के विपरीत किनारे की भूमि रिमलैंड की संकल्पना दी है। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसे राष्ट्रीय शक्ति का मानवीय तत्व नहीं माना जा सकता है? इसके विकल्प हैं मनोबल, नेतृत्व, कूटनीति, प्राकृतिक संसाधन। जब आप मानवीय तत्व को देखेंगे तो उसमें मनोबल यानी कि मोरल, उसके बाद नेतृत्व यानी कि लीडरशिप और डिप्लोमेसी, ये तीनों ही मानवीय तत्व से संबंधित हैं, लेकिन जो प्राकृतिक संसाधन है ये मानवीय तत्व से संबंधित नहीं है। तो विकल्प चार इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, ई एच कार द्वारा राष्ट्रीय शक्ति के बताए प्रकारों में शामिल नहीं है। इसके विकल्प हैं सैन्य शक्ति, आर्थिक शक्ति, जनमत की शक्ति, कूटनीति। तो ई एच कार ने सैन्य शक्ति, आर्थिक शक्ति और जनमत की शक्ति की बात की है, उसमें कूटनीति यानी कि डिप्लोमेसी शामिल नहीं है। अगला प्रश्न है, राजनय यानी कि कूटनीति को राष्ट्रीय शक्ति का प्रकार मानने वाले विद्वान हैं। इसके विकल्प हैं Sprout H and Sprout M, दूसरा है पामर एंड पार्किंसन, तीसरा है लासवेल, चौथा है हंस जे मार्गेंथाउ। तो जो कूटनीति है, डिप्लोमेसी है, उसको नेशनल पावर का प्रकार मानने वाले जो विचारक हैं वो हैं पामर एवं पार्किंसन। यहाँ पर विकल्प दो इसका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, त्रिशंकु संसद ऐसी संसद है, यानी कि जो हम बोलते हैं हंग पार्लियामेंट, वो कैसी पार्लियामेंट होती है? इसके विकल्प हैं जो जनता द्वारा निर्वाचित नहीं होती, दूसरा है जो जनता का प्रतिनिधित्व नहीं करती, तीसरा है जिसमें निर्दलीय सदस्यों की सरकार होती है, चौथा जिसके अंतर्गत लोकसभा में कोई भी दल स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं करता। जब लोकसभा के चुनाव होते हैं और किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिलता है तो इसे हम त्रिशंकु यानी कि हंग जो है पार्लियामेंट बोलते हैं। विकल्प चार इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारत एक अर्धसंघ यानी कि क्वाशी फेडरल है, यह कथन किसका है? इसके विकल्प हैं K C Wheare, Maurice Jones, D D Basu, M B Pylee. यह कथन के सी वियर का है, उन्होंने भारत को एक अर्धसंघ कहा है। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान द्वारा अवशिष्ट शक्तियां किसे दी गई हैं? इसके विकल्प हैं केंद्र को, राज्यों को, केंद्र और राज्य दोनों को, सर्वोच्च न्यायालय को। इसका सही उत्तर है केंद्र को। भारत में अवशिष्ट शक्तियां केंद्र सरकार के पास हैं। भारत ने यह प्रावधान कनाडा से लिया है। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। आप जानते हैं अवशिष्ट शक्तियां उन शक्तियों को कहते हैं जो कि संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में नहीं होती हैं। इनके अलावा जो विषय होते हैं वह अवशिष्ट शक्तियां कहलाती हैं। अगला प्रश्न है, भारत में वोट देने की उम्र रखी गई है। इसके विकल्प हैं 18 वर्ष, 21 वर्ष, 25 वर्ष, 30 वर्ष। आप जानते हैं कि इकसठवां संविधान संशोधन जो कि 1989 में हुआ था, उसके तहत भारत में वोट देने की उम्र 21 वर्ष की गई है। अगला प्रश्न है, भारत में दल बदल विरोधी कानून किस संविधान संशोधन द्वारा लाया गया? इसके विकल्प हैं पचासवें संविधान संशोधन द्वारा, बावनवें संविधान संशोधन द्वारा, तिरपनवें संविधान संशोधन द्वारा, चौवनवें संविधान संशोधन द्वारा। तो इसका सही उत्तर है बावनवां संविधान संशोधन के द्वारा, जो कि वर्ष उन्नीस सौ पिचासी में हुआ था। इसके द्वारा और संविधान में दसवीं अनुसूची जोड़ी गई थी, ये भी आपको याद रखना है। संविधान में दसवीं अनुसूची जोड़ी गई थी और दल बदल विरोधी कानून लाया गया था। अगला प्रश्न है, हरियाणा राज्य में राज्यसभा की कितनी सीटें रखी गई हैं? इसके विकल्प हैं दस, पंद्रह, पाँच, आठ। जब आप हरियाणा राज्य को देखेंगे तो वहां पर दस लोकसभा की सीटें हैं और पांच राज्यसभा की सीटें हैं। तो यहाँ पर विकल्प तीन जो है, हरियाणा राज्य में जो है पांच राज्यसभा की सीटें हैं। राज्यसभा की सीटें जो हैं हर राज्य के अलग अलग हैं। जहां पर जनसंख्या अधिक है वहां पर राज्यसभा की सीटें अधिक हैं और जहां पर कम है उनकी संख्या कम है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा जोड़ा क्षेत्रीय दल और राज्य से मेल खाता है? इसके विकल्प हैं पंजाब में अकाली दल, दूसरा हरियाणा शिवसेना, तीसरा राजस्थान में तृणमूल कांग्रेस, चौथा हिमाचल प्रदेश में तेलुगु देशम। तो यहाँ पर जो सही जोड़ा है वो है पंजाब का अकाली दल, जो कि क्षेत्रीय दल है, शिवसेना मुंबई में है और तृणमूल कांग्रेस जो है पश्चिम बंगाल में है। अगला प्रश्न है, महिला मताधिकार के संदर्भ में कौन सा युग्म सही नहीं है? यानी कि यहाँ पर चार विकल्प दे रखे हैं और दिया है देशों के नाम और कब इन्होंने महिला मताधिकार दिया। पहला है न्यूजीलैंड अठारह सौ तिरानवे, दूसरा संयुक्त राज्य अमेरिका 1920, तीसरा भारत उन्नीस सौ बावन, चौथा सऊदी अरब 2015। तो जब हम महिला मताधिकार की बात करते हैं तो सबसे पहले मता, महिला मताधिकार न्यूजीलैंड ने अठारह सौ तिरानवे में दिया था, संयुक्त राज्य अमेरिका 1920 में और सऊदी अरब 2015 में। ये सही है। जब हम बात करते हैं भारत की, तो भारत को जब आज़ादी मिली थी, आज़ादी के बाद से ही भारत में वोमेन सफरेज यानी कि महिला मताधिकार लागू है। तो यहाँ पर उन्नीस सौ बावन ना होकर उन्नीस सौ बावन में भी अगर कहीं पर चुनाव हुए होंगे तो महिला मताधिकार के तहत ही हुए होंगे। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जब संविधान लागू हुआ तब से जो है भारत में महिला मताधिकार लागू किया गया। अगला प्रश्न है, भारतीय राजनीति में जाति पुस्तक के लेखक कौन है? यानी कि who is the author of caste in Indian politics, एक किताब दी है, हमें इसके लेखक का नाम बताना है। इसके विकल्प हैं डी डी बसु, रजनी कोठारी, बाल चंद्र गोस्वामी, सुभाष कश्यप। इस प्रश्न का सही उत्तर है रजनी कोठारी। भारतीय राजनीति में जाति पुस्तक जो है वह रजनी कोठारी के द्वारा लिखी गई है। अगला प्रश्न है, भारत में भाषा के आधार पर कौन सा राज्य नहीं बना? इसके विकल्प हैं आंध्र प्रदेश, गुजरात, पंजाब, राजस्थान। तो जब आप आंध्र प्रदेश की बात करते हैं तो सबसे पहले तेलुगु भाषा को लेकर जो राज्य बना था वो आंध्र प्रदेश था, गुजराती भाषा को लेकर गुजरात और पंजाबी भाषा को लेकर पंजाब बना। तो यहाँ पर राजस्थान जो है ये भाषा के आधार पर बना हुआ राज्य नहीं है। विकल्प चार इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा अन्य पिछड़े वर्गों को शिक्षण संस्थानों में प्रवेश हेतु सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने की व्यवस्था की गई? इसके विकल्प हैं इक्यानवे संविधान संशोधन द्वारा, दूसरा बयानवे संविधान संशोधन द्वारा, तीसरा तिरानवे संविधान संशोधन द्वारा, चौथा चौरानवे संविधान संशोधन द्वारा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है तिरानवे संविधान संशोधन के द्वारा जो है अन्य पिछड़ा वर्ग को शिक्षण संस्थानों में सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने की व्यवस्था की गई। तो यहाँ पर तीसरा जो है इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका मत यह है किसी देश के राष्ट्रीय हित को उसकी क्षमताओं का समानुपाती होना चाहिए? इसके विकल्प हैं वुड्रो विल्सन, चार्ल्स लॉज, तीसरा हंस जे मार्गेंथाउ, चौथा विकल्प है जे डिक। और इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है हंस जे मार्गेंथाउ। मार्गेंथाउ ने कहा किसी देश के राष्ट्रीय हित को उसकी क्षमताओं का समानुपाती होना चाहिए। आप जानते हैं कि हंस जे मार्गेंथाउ जो है यथार्थवादी विचारक हैं और राष्ट्रीय हितों को लेकर उन्होंने शक्ति का सहारा यानी कि कैपेसिटीज के बारे में बात की है। अगला प्रश्न है, परमाणु अपसार संधि जो कि वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में आई थी, के आधारभूत उद्देश्य क्या थे? इसके विकल्प हैं परमाणु शस्त्रों का अपसार, दूसरा है निशस्त्रीकरण, तीसरा परमाणु ऊर्जा का शांतिपूर्ण प्रयोग, चौथा उपरोक्त सभी। तो उन्नीस सौ अड़सठ की जो एनपीटी थी वह परमाणु शस्त्रों का अपसार, निशस्त्रीकरण और परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण प्रयोग को लेकर बनाई गई थी। यहाँ पर विकल्प चार इसका सही उत्तर है। हालांकि भारत और कई अन्य देशों ने इसे भेदभाव मूलक माना और कहा यह जो सख्त परमाणु संपन्न देश हैं जैसे अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, चीन, रशिया, उनको तो परमाणु हथियार रखने का अधिकार देती है, लेकिन अन्य देशों को परमाणु हथियार रखने का अधिकार नहीं देती है। इसलिए भारत ने इसका विरोध किया था। भारत ने एनपीटी और सीटीबीटी किसी पर हस्ताक्षर नहीं किए थे। हालांकि परमाणु के अपसार को रोकने के लिए यह सन उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका मत था कि एक देश की विदेश नीति का निर्धारण भूगोल द्वारा किया जाता है? इसके विकल्प हैं नेपोलियन, मार्गेंथाउ, ऑर्गेंस्की, पामर, पार्किंसन। यह प्रश्न कई बार आ चुका है। किसी देश की विदेश नीति का निर्धारण भूगोल द्वारा किया जाता है, ये नेपोलियन का प्रसिद्ध कथन है। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन का उन्नीसवां सम्मेलन कहाँ हुआ? इसके विकल्प हैं कंपाला युगांडा में, दूसरा है दिल्ली भारत, तीसरा तेहरान ईरान, चौथा काठमांडू नेपाल में। जो उन्नीसवां शिखर सम्मेलन था वर्ष 2024 में हुआ था, यह युगांडा कंपाला में हुआ था। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, सीटीबीटी का फुल फॉर्म क्या है? सीटीबीटी संधि जो कि वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी। भारत ने एनपीटी और सीटीबीटी पर दोनों पर हस्ताक्षर नहीं किए थे। सीटीबीटी का पूरा नाम है comprehensive nuclear test ban treaty. तो विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के नव यथार्थवादी और या नव संरचनावादी विचारक निम्न में से किस व्यवस्था को अधिक स्थिर व्यवस्था मानते हैं? इसके विकल्प हैं एक ध्रुवीय व्यवस्था, द्विध्रुवीय व्यवस्था, त्रिध्रुवीय व्यवस्था, बहुध्रुवीय व्यवस्था। जो नव यथार्थवादी और नव संरचनावादी विचारक हैं उन्होंने द्विध्रुवीय व्यवस्था को यानी कि बाइपोलर सिस्टम को जो है अधिक स्थिर व्यवस्था माना है। विकल्प दो इसका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, निम्न में से किस संकट को शीत युद्ध का चरम बिंदु माना जाता है? इसके विकल्प हैं क्यूबा संकट, स्वेज संकट, कांगो संकट, कोरिया संकट। जब शीत युद्ध के चरम बिंदु की बात आती है तो क्यूबा संकट, जो कि वर्ष उन्नीस सौ बासठ में हुआ था, इसे शीत युद्ध का चरम बिंदु कहा जाता है। तो यहाँ पर विकल्प एक क्यूबा संकट इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारत का किस देश के साथ डोकलाम विवाद है? इसके विकल्प हैं चीन, नेपाल, पाकिस्तान, भूटान। इसका सही उत्तर है चीन। भारत का चीन के साथ डोकलाम विवाद है। अगला प्रश्न है, राजनीति विज्ञान राज्य से ही शुरू और समाप्त होता है, यह कथन किसका है? इसके विकल्प हैं गार्नर, प्लेटो, लास्की, लॉक। यह प्रसिद्ध कथन गार्नर का है। उन्होंने कहा राजनीति विज्ञान राज्य से ही शुरू और समाप्त होता है। Political science begins and ends with the state. अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने आयातित स्टेट या आयातित राज्य इंपोर्टेड स्टेट पर प्रकाश डाला है? इसके विकल्प हैं Montevideo convention, Bretton Woods state, Westphalia की संधि, वाशिंगटन संधि। तो इसका सही उत्तर है मॉन्टेवीडियो कन्वेंशन। यह वर्ष 1933 में हुआ था। इसमें कहा था कि जो राज्य है उस राज्य को कुछ प्रमुख गुणों के साथ होना चाहिए। पहला कहा था कि उसके पास एक परमानेंट पॉपुलेशन होनी चाहिए, उसकी एक डिफाइंड टेरिटरी होनी चाहिए, उसमें एक सरकार होनी चाहिए और उसमें एक कैपेसिटी होनी चाहिए कि वो अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को बना सकें। तो यहाँ पर विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका मत है कि राज्य का आधार शक्ति नहीं इच्छा है? इसके विकल्प हैं Karl Marx, Hegel, T S Green, Plato. इसका सही उत्तर है टी एस ग्रीन। ग्रीन ने कहा था कि राज्य का आधार शक्ति नहीं इच्छा है। Will not force की बात करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? यहाँ पर विचारकों के नाम है और उनसे संबंधित संप्रभुता के प्रकार हैं। पहला हॉब्स विधिक संप्रभुता, दूसरा लॉक राजनीतिक संप्रभुता, तीसरा रूसो लोकप्रिय संप्रभुता, चौथा ऑस्टिन बहुलवादी संप्रभुता। तो जब आप हॉब्स को पढ़ेंगे तो वह लीगल सोवरेनिटी संबंधित हैं, लॉक राजनीतिक संप्रभुता से संबंधित हैं, वहीं रूसो लोकप्रिय संप्रभुता से संबंधित। ऑस्टिन का जो, जो संप्रभुता है वह एकलवादी है, न कि बहुलवादी। तो विकल्प चार जो है ऑस्टिन बहुलवादी, ये सही नहीं दर्शाया गया है। यही इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन राज्य को कल्याणकारी व्यवस्था नहीं मानता है? इसके विकल्प हैं Karl Marx, Gandhi, Locke, T S Green. जब हम बात कार्ल मार्क्स की करते हैं तो कार्ल मार्क्स ने राज्य को एक शोषणकारी यंत्र के रूप में देखा है। तो विकल्प एक इसका सही उत्तर है कार्ल मार्क्स।
अगला प्रश्न है, सामाजिक समझौतावादी राज्य के औचित्य का क्या आधार मानते हैं? इसके विकल्प हैं शक्ति, उपयोगिता, सहमत, हिंसा। जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी के विचारक हैं, उन्होंने राज्य का, के औचित्य का जो आधार माना है, वह कंस्टेंट यानी कि सहमत माना है, क्योंकि उनका मानना है कि लोगों के समझौता से ही राज्य बना है। चाहे हॉब्स, लॉक, रूसो कोई भी विचारक हो तो उन्होंने एग्रीमेंट या सहमत को ही आधार माना है। यहाँ पर विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका यह मत है कि राज्य अपने दायित्व के कारण बराबरी वालों में प्रमुख बना हुआ है? इसके विकल्प हैं John Dewey, Harold Laski, Karl Marx, Gramsci. इस प्रश्न का सही उत्तर है हैरोल्ड लास्की। हैरोल्ड लास्की ने कहा कि जो राज्य है वह अपने दायित्व के कारण ही प्रमुख बना हुआ है, क्योंकि कोई भी राज्य की पहचान उसके अधिकारों से होती है कि वह किस तरह के अधिकार अपने नागरिकों को देता है। यही हैरोल्ड लास्की का कथन है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका यह विचार है कि नागरिक समाज सहमत उपलब्ध कराता है और राजनीतिक समाज बल प्रयोग को संभावित करता है? इसके विकल्प हैं Karl Marx, Louis Althusser, Gramsci, Hegel. इसका सही उत्तर है ग्रामसी। यह विचार ग्रामसी का है। उन्होंने कहा कि नागरिक समाज सहमत उपलब्ध कराता है और राजनीतिक समाज बल प्रयोग को संभावित करता है। तो ये ग्रामसी का सिद्धांत है, विकल्प तीन। अगला प्रश्न है, राज्य के मुख्य तत्व कौन से होते हैं? जब हम राज्य के मुख्य तत्वों की बात करते हैं तो राज्य के चार मुख्य तत्व होते हैं, जनसंख्या, भूभाग, सरकार और संप्रभुता। यहाँ पर विकल्प दो इसका सही उत्तर है कि जनसंख्या यानी कि पॉपुलेशन, टेरिटरी और गवर्नमेंट और सोवरेनिटी। विकल्प दो पॉपुलेशन, टेरिटरी, गवर्नमेंट और सोवरेनिटी इसका सही उत्तर है। और नीचे आप जनसंख्या, भूभाग, सरकार और संप्रभुता इसको हिंदी में कह सकते हैं। अगला प्रश्न है, मैक्स वेबर के अनुसार निम्न में से सत्ता का कौन सा प्रकार आधुनिक नौकरशाही की आधारशिला है? इसके विकल्प हैं परंपरागत, करिश्मावादी, कानूनी तार्किक, लोकप्रिय। तो आधुनिक जो नौकरशाही की आधारशिला है वह लीगल रेशनल, कानूनी तार्किक है। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, जॉन लॉक के अनुसार निम्न में से प्राकृतिक अधिकार नहीं है। जॉन लॉक ने तीन प्राकृतिक अधिकारों की बात की है, प्रॉपर्टी, लाइफ और लिबर्टी। लाइफ, लिबर्टी, प्रॉपर्टी भी हम इनको कहते हैं। उन्होंने श्रम की बात नहीं की है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है श्रम है। जब बात आती है कि लॉक ने सबसे अधिक महत्वपूर्ण किसको माना है, तो लॉक ने संपत्ति के अधिकार को सबसे अधिक महत्वपूर्ण माना है। वो कहते हैं कि संपत्ति के अधिकार में जीवन और स्वतंत्रता दोनों ही अधिकार छिपे हुए हैं।
अगला प्रश्न है, बहुलवादी पक्ष में है, यानी कि जो प्लुरलिस्टिक होते हैं वो किसके पक्ष में होते हैं? इसके विकल्प हैं राज्य की शक्तियों को कम करने में, दूसरा राज्य की शक्तियों को विस्तार देने में, तीसरा है राज्य के उन्मूलन में, चौथा है राज्य विहीन समाज में। जब हम बहुलवादियों की बात करते हैं तो बहुलवादियों का तर्क है कि राज्य की शक्तियों को कम किया जाना चाहिए और अन्य जो हमारे सोर्सेज हैं उनको बढ़ाना चाहिए, यानी कि शक्ति का विभाजन किया जाए, शक्ति का बंटवारा किया जाए, शक्ति एक ही केवल राज्य के पास ना हो, यानी कि राज्य की शक्तियों को कम किया जाए, यही प्लुरलिस्टिक विचारक कहते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विचारकों में से कौन सा विचारक राज्य के आदर्शवादी सिद्धांत से संबंधित हैं? इसके विकल्प हैं Laski, J S Mill, Hegel, Hobbes. जब हम राज्य के आदर्शवादी सिद्धांत की बात करते हैं तो हीगल जो हैं राज्य के आदर्शवाद से संबंधित विचारकों में से एक हैं। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत निम्न में से संबंधित है। इसके विकल्प हैं Plato, Machiavelli, Karl Marx, Locke. आप जानते हैं प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत जॉन लॉक से संबंधित है। विकल्प चार इसका सही उत्तर है। पचासवां प्रश्न है, राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांतों में राजनीतिक चेतना मुख्यतः संबंधित है। इसके विकल्प हैं दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत, शक्ति सिद्धांत, सामाजिक संविदा सिद्धांत, विकासवादी सिद्धांत। जब हम राजनीतिक चेतना की बात करते हैं तो राजनीतिक चेतना को महत्व देने वाले जो सिद्धांतकार हैं या विचारक हैं वे विकासवादी होते हैं। विकास विकल्प चार जो विकासवादी सिद्धांत है वह राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांतों में राजनीतिक चेतना को महत्व देते हैं। विकल्प चार इसका सही उत्तर है। आज के इस प्रश्न पत्र में जो कि पीजी ENTRANCE EXAM वर्ष 2024 का है, इसके पहले भाग में हमने एक से लेकर 50 तक के प्रश्नों का अध्ययन किया है। इसके दूसरे भाग में हम इक्यावन से लेकर 100 तक के प्रश्नों को हल करेंगे। इस प्रश्न पत्र में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।